हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का Target Selection में। आज हम लेकर हाजिर हुए हैं UP Constable Re Exam के लिए हिंदी के टॉप 30 ऐसे प्रश्न जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी बार रिपीटेड हुए हैं और कुछ ऐसे भी प्रश्न हैं जहां से रिपीटेड होने की संभावना रहती है। आपको बता दें यहाँ पे हमने हिंदी के उन सभी टॉपिकों को लिया है जहाँ से ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे सर्वनाम, कारक, मुहावरा, समास, वर्णमाला, अलंकार, उपसर्ग, क्रिया और अन्य ऐसे भी कई टॉपिक हैं जहाँ से प्रश्न बन सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए क्लास को शुरू करते हैं और बात कर लेते हैं आज के पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है, धीवर का पर्यायवाची क्या होता है बताइए। मदन, देवराज, सुरेश या केवट। धीवर का पर्यायवाची पूछ रहा है बच्चों, तो ध्यान रखिएगा प्यारे, धीवर का जो पर्यायवाची होता है वो क्या होता है? वो होता है केवट। ठीक है, क्या होता है? केवट। अच्छा प्रश्न बात आई है कि यहाँ पे फिर केवट के अन्य पर्यायवाची क्या है, उसके बाद हम मदन और देवराज और सुरेश की पर्यायवाची क्या है इस पर हम डिस्कस करते हैं। तो केवट के जो अन्य पर्यायवाची हैं ध्यान रखिएगा, इसे हम मल्लाह भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मल्लाह भी कहते हैं केवट को। मल्लाह के साथ साथ और क्या कहते हैं बच्चों, ध्यान रखना, माझी कहते हैं, नाविक कहते हैं, धीवर कहते हैं। ठीक है, ये किसे कहते हैं? केवट को। ठीक, अब बात आई है कि मदन किसका पर्यायवाची है, तो मदन की बात करें तो ये कामदेव का पर्यायवाची है। किसका है? कामदेव का पर्यायवाची है। कौन? मदन। ठीक है, अगर देवराज और सुरेश की बात करें तो देवराज और सुरेश किसका पर्यायवाची है? इंद्र का पर्यायवाची है। ठीक है, तो यहाँ से कुल कितने प्रश्न आपके तैयार हो गए? मदन का पर्यायवाची कामदेव हो गया एक प्रश्न, इंद्र दो प्रश्न, मल्लाह तीन प्रश्न। ठीक है, तो कहीं ना कहीं हर एक प्रश्न से आपसे उससे रिलेटेड दो से तीन प्रश्न हम आपको बताने वाले हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर रहा, बताइए सात का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा, यानी विलोम शब्द क्या होगा। ठीक है, तो सात का विलोम शब्द क्या हो जाता है प्यारे? ये हो जाता है अकेला हो जाता है। ऑप्शन नंबर हम जाएंगे एक के साथ। ठीक है, अब बात आती है कुछ जैसे ज़्यादातर जो विलोम शब्द पूछे जाते हैं आपसे, बड़ा का पूछ लेता है छोटा हो जाता है, सफ़ेद का काला हो जाता है, आपको पता है, दौड़ना का रुकना हो जाता है, पहनना का उतारना हो जाता है, सोना का जागना हो जाता है। ठीक है, ये आपसे पूछते हैं विलोम शब्द यानी उसका विपरीत। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। जहर का घूंट पीना मुहावरा होगा। जहर का घूंट पीना मुहावरा होगा, बताइए जहर का घूंट पीना मुहावरा क्या होगा? तो जहर का घूंट पीना मुहावरा क्या हो जाता है? अपमान को चुपचाप सह लेना, अपमान को चुपचाप सह लेना, जहर का घूंट पी लेना। प्यारे बच्चों, काफ़ी बार आपके एग्जाम में एक मुहावरा पूछता है, तिल का ताड़ होना, तिल का ताड़ बनाना। तो क्या हो जाता है? छोटी बात को बढ़ा चढ़ा के करना। काफ़ी बार प्रश्न ये पूछा गया है। एक प्रश्न और पूछता है, ध्यान रखिएगा, पत्थर की लकीर होना। किसी हम पत्थर की लकीर हो जाए, हम ये बात कर रहे हैं कि ये बात मेरी पत्थर की लकीर है, यानी पक्की बात कह देना। और एक प्रश्न सबसे अधिक बार रिपीटेड हुआ है एग्जाम में, पेट में दाढ़ी होना, यानी छोटी आयु में बुद्धिमान होना। आई बात समझ में? बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। जिसने अपना ऋण चुका दिया हो।
जिसने अपना ऋण चुका दिया हो उसके लिए जो है एक शब्द क्या होगा, बताइए। जिसने अपना ऋण चुका दिया हो, ऋणी हो जाएगा, निर्भय होगा, सुलभ होगा या उत्थान होगा, बताइए। तो जिसने अपना ऋण चुका दिया होगा उसे हम ऋण कहते हैं। ऑप्शन नंबर हम जाएंगे जो है एक के साथ। प्यारे बच्चों ध्यान रखिएगा, निर्भय की बात कर लें, जिसको भय ना हो किसे कहते हैं? जिसको, जिसको भय ना हो उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम निर्भय कहते हैं। बात आई समझ में? अगर बात कर लें सुलभ की, तो सुलभ किसे कहते हैं? जिसे प्राप्त करना सरल हो। जिसे प्राप्त करना क्या हो भैया? जिसे जो है प्राप्त करना सरल हो। बात आई समझ में? प्राप्त करना सरल हो। अगर बात करें उत्थान की तो क्या होगा? आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं उत्थान का क्या होगा। यहाँ पे एक और पूछता है, दो बार जन्म लेने वाले को हम क्या कहते हैं? द्विज कहते हैं। ध्यान रखें, द्विज बहुत से अर्थ आते हैं द्विज के, आपको हम आगे बताने वाले हैं। ठीक, बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। युवती ने स्वर्ग, युवती ने स्वर्ण आवरण पहन रखा है। जो आवरण शब्द है उसके लिए पूछ रहा है तो क्या होगा उपयुक्त शब्द, बताइए। वस्त्र, आवरण, सुवर्ण या परिधान। तो युवती ने जो आवरण पहन रखा है इसे हम क्या कहेंगे? आभरण कहेंगे। ठीक है, आभरण। आवरण का जो अर्थ होता है पर्दा या कह सकते हैं ढक्कन। ठीक है, और स्वर्ण किसी वस्तु के उपयोग के लिए उचित नहीं होता है। ठीक है, ये बात ध्यान रखना, यानी जो आवरण है ये किसी स्वर्ण के लिए उपयोग होना उचित नहीं माना गया है। ठीक है, आभरण का जो अर्थ होता है ध्यान रखना, ये होता है स्वर्ण होता है। ठीक है, यहाँ पे आभरण होना चाहिए था। आवरण माने क्या होता है? पर्दा या ढकना, ढक्कन कह सकते हैं। ठीक है, तो युवती ने स्वर्ण आवरण नहीं, युवती ने स्वर्ण आभरण पहन रखा है। आभरण यानी गहना या आभूषण। बात आई समझ में? बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। पांडव शब्द में से इनमें से प्रयुक्त प्रत्यय क्या होगा? अच्छा, प्रत्यय होता क्या है ये हम आप बताएं। तो ध्यान रखना, जब शब्दांश शब्दों के अंत में जो जुड़कर अर्थ बदल दे उसी को हम क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। ठीक है, या ये कह सकते हैं वे शब्दांश जो शब्दों के अंत में जुड़कर अर्थ बदल देते हैं उसी को क्या कहते हैं? और अर्थ बदलते हैं साथ उसकी विशेषता भी बताते हैं, उसी को हम प्रत्यय कहते हैं। और जो शब्द के पहले लगकर उसके अर्थ या उसकी विशेषता बता दें उसे हम उपसर्ग कहते हैं। तो पांडव में पूछ रहा है कि क्या प्रत्यय लगा हुआ है, तो पांडव में ध्यान रखना बच्चे, अप्रत्यय लगा है। क्या लगा है? अप्रत्यय लगा है। पांडव, ठीक है, अप्रत्यय लगा है। एक ही ध्यान रखना, यहाँ से कभी बार कई बार पूछा गया जैसे अकड़, अकड़ शब्द होता है जो प्रत्यय है, ये कहाँ कहाँ लग सकता है? भुलक्कड़ में लग सकता है, घुमक्कड़ में लग सकता है, ठीक है। अंत की बात करें, ततंत, गढ़ंत, ये सब लग सकते हैं। बात कर लेते कर लेते हैं अगले प्रश्न की, रावण शब्द का पर्यायवाची नहीं है। तो रावण शब्द का पर्यायवाची क्या नहीं है? द्विज, लंकेश, लंकापति या दशानन? बताइए। अभी मैंने द्विज की बात किया था ना, तो अभी हम आपको द्विज से रिलेटेड जितने भी पर्यायवाची बन सकते हैं उन सभी को बताने वाले हैं। पहले बताइए रावण शब्द का पर्यायवाची नहीं है, तो लंकेश, लंकापति, दशानन ये किसका पर्यायवाची है? ये रावण का है पर्यायवाची। अगर द्विज की बात कर लें बच्चों तो ध्यान रखना ये किसका पर्यायवाची है? ये ब्राह्मण का पर्यायवाची है। किसका है भैया? ये द्विज किसका है? ब्राह्मण का कह सकते हैं, विद्वान का कह सकते हैं, ब्रह्मज्ञानी का कह सकते हैं, पंडित का कह सकते हैं, विप्रा कह सकते हैं। मैंने बताया ना द्विज किसे कहते हैं? ब्राह्मण को कहते हैं। और ब्राह्मण के जो है और द्विज के और क्या क्या हो सकते हैं? द्विज यानी विप्रा भी कहते हैं, पंडित, वेदविद कहते हैं, ब्रह्मज्ञानी या ब्राह्मण। ये और लंकेश की बात करें तो लंकेश, लंकापति, दशानन ये रावण के पर्यायवाची आप तो जानते हैं। और क्या कहते हैं? और ध्यान रखना बच्चों, दसवंदन कहते हैं। क्या कहते हैं? दसवदन कहते हैं। किसे? रावण को दस वदन कहते हैं। और क्या कहते हैं? दस कंध कहते हैं। क्या कहते हैं? दस कंध कहते हैं। ध्यान रखना, ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। दस कंध कहते हैं, ठीक है। थोड़ा सा लिखने वाली थोड़ी समस्या है, ठीक है। दसीस कहते हैं किसे? रावण को। बात आई समझ में? बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। उत्तीर्ण शब्द में संधि क्या होगा? एक प्रश्न से हम कोशिश कर रहे हैं कि एक से दो से तीन फैक्ट आपको हम बताते चले। बताइए उत्तीर्ण शब्द में संधि क्या होगा? उत्तीर्ण शब्द की बात हो रही है तो ध्यान रखना, उत्तीर्ण शब्द में क्या है बच्चों? व्यंजन संधि है। क्या है? व्यंजन शब्द संधि है। व्यंजन संधि, व्यंजन संधि संधि क्या क्या होता है कि व्यंजन का व्यंजन से किसी स्वर से मेल जब हो परि, होकर परिवर्तन हो जाए उसी को हम क्या कहते हैं? व्यंजन संधि कहते हैं। बात आई समझ में? बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। नमक मिर्च में कौन सा समास है? नमक मिर्च में कौन सा समास है बताइए। तो अगर आपको बता दें कि अभी आप जाएंगे देखेंगे प्लेलिस्ट में तो आपको समास की एक ट्रिकी वीडियो मिलेगी। तो वहाँ पे मैंने समास के जो ट्रिक हैं जिसे आप प्रश्नों को देखकर जो है सीधे आंसर टिक कर देंगे, तो वहाँ पे मैंने कुछ ऐसे ट्रिक बताए हैं, अगर आपने नहीं देखा जाकर एक बार ज़रूर देखें। तो यहाँ पे नमक मिर्च है, तो मैंने उसमें बताया है जब भी आपको कहीं बीच में योजक चिन्ह दिख जाए, योजक चिन्ह दिख जाए बच्चों, तो आप आंख बंद करके द्वंद्व समास पे टिक कर देंगे। क्या करेंगे? द्वंद्व समास पे टिक कर देंगे। बात आई समझ में? ठीक है, बात आई समझ में। और ध्यान रखना, बहुब्रीहि समास में मैंने आपको क्या बताया था कि जिस समास में दोनों पदों के मध्य से एक विशेष यानी तीसरे अर्थ का बोध होता हो, वहां पे क्या कह सकते हैं, विग्रह करने पर, समास विग्रह करने पर जब अर्थ बदल जाए, ठीक है, अर्थ बदल जाए, उसी को हम क्या कहते हैं, बहुव्रीहि समास कहते हैं। जैसे दशानन, दशानन में दस्ती से है संख्या मैंने बताया है, जब संख्या है तो द्विगु होगा, लेकिन यहाँ दशानन जब करेंगे, दशानन हम किसे कहते हैं, ठीक है, तो रावण को कहते हैं। अगर आप समास विग्रह करेंगे तो इसका अर्थ बदल जा रहा है, तो वहाँ पे बहुव्रीहि समास हो जाएगा। मैंने अव्ययी भाव समास में आपको बताया था, क्या बताया था, अव्ययी भाव में जब भी क्या हो जाए बच्चों, जब भी यहाँ पे उपसर्ग शब्द दिख जाए, जैसे मैंने बताया किसी शब्द के पहले लगकर जो उस शब्द की विशेषता बता दे या अर्थ बदल दे, उसे हम क्या कहेंगे, उसे हम उपसर्ग कहेंगे, ठीक। या कह सकते हैं अव्ययी भाव समास में जब कभी भी शब्द के पहले उपसर्ग लगा हो तो वहाँ पे अव्ययी भाव समास होगा। या हम कह सकते हैं एक ट्रिक है, या तो ये आपको यथा दिख जाए, यथा दिख जाए, आ भर अनु दिख जाए, प्रति दिख जाए, अ दिख जाए, बे दिख जाए, ब हर नी दिख जाए, ये शब्द जब दिख जाए आपको किसी शब्द के लग पहले, तो वहाँ पर आंख बंद करके आप क्या करेंगे, अव्ययी भाव समास लगा देंगे। जैसे यथास्थान, स्थान के पहले क्या लगा हुआ है, यथास्थान के पहले यथा लगा हुआ है, लगा हुआ है ना, उपसर्ग लगा हुआ है, तो क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास हो जाएगा। पेट, पेट के पहले अगर हम भर लगा दें तो ये भर क्या है, उपसर्ग लग गया, भर लग जाए, भर पेट, तो क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास हो जाएगा। बात आई समझ में। अब बात कर लेते हैं ऐसे ही जो है हम कर्मधारय समास की। कर्मधारय समास में क्या होता है कि जब विग्रह करते समय दोनों पदों के बीच में के समान या है या जो या रूपी या जिसकी जो है तुलना की जाए, तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, कर्मधारय समास लगा देंगे। चरण कमल, चरण कमल, जो चरण है ये किसके समान है, ये कमल के समान है। नील गगन, नील गगन, ठीक है, महावीर, ये शब्द क्या है, यहाँ पे विशेष मतलब क्या हो रहा है, उसकी विशेषता बता रहा है, तो अब कर्मधारय समास हो जाएगा। बात कर लेते हैं बच्चों अगले प्रश्न की। तरण तनुजा तमाल तरुण छाए में कौन सा अलंकार है, बताइए कौन सा अलंकार है, बताइए। यमक अलंकार, रूपक अलंकार, श्लेष अलंकार या अनुप्रास अलंकार, बताइए। तो ध्यान रखिएगा, अनु ये पहले आपको बता दें कि एक हम जल्दी ही एक अलंकार की कोई वीडियो लाएंगे जिसमें ट्रिकी होगा, ठीक है। तो अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। अनुप्रास अलंकार क्या कहता है कि अनुप्रास अलंकार जहां एक वर्ण बार बार आए वहां पे अनुप्रास हो जाएगा। जहां एक वर्ण बार बार आए वहां पे अनुप्रास हो जाएगा। तरन तनुजा तट तमाल तरु छाए, ठीक है, आ रहा है ना, एक वर्ण आ रहा है ना, त त त त त आया। जब एक ही वर्ण, शब्द की बात मैं नहीं कह रहा हूं, ध्यान रखना बात पे, जब एक वर्ण बार बार आए, आवृत्ति आए, तो वहां पे आप आंख बंद करके क्या करेंगे, अनुप्रास पे टिक कर देंगे प्यारे बच्चों। अच्छा, श्लेष क्या कहता है? श्लेष कहता है जहां एक शब्द एक ही बार प्रयुक्त हो, ठीक है, होने पर अर्थ जो है अलग हो जाए। क्या कहता है? जहां एक शब्द एक ही बार प्रयुक्त होने पर दो या तीन अर्थों का ज्ञान कराता हो, वहां पे श्लेष अलंकार हो जाएगा। ठीक। यमक क्या कहता है? जहां शब्द दो या दो से अधिक बार आए और अर्थ अलग अलग हो, तो वहां पे क्या होगा? यमक अलंकार होगा। ठीक है, बात आई समझ में। और रूपक क्या कहता है? जहां दो व्यक्तियों या वस्तुओं में इतनी समानता हो कि अंतर करना मुश्किल हो जाए, तो वहां पे क्या होगा? रूपक अलंकार होगा। बात आई समझ में। बात करते हैं अगले प्रश्न की। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति हो। ये किसकी पंक्ति है? ध्यान देना, ये पंक्ति कभी आपके एग्जाम में काफी बार पूछा भी गया है। तो ये किसकी पंक्ति है? ये मीरा की पंक्ति है। ठीक है, किसकी पंक्ति है? मीराबाई की पंक्ति है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो इस पंक्ति में कौन सा रस है? तो मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरो ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति होई। यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चों? यहाँ पे श्रृंगार रस की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है? श्रृंगार रस की। यानी जब एक नायक और नायिका, या कह सकते हैं पति या पत्नी या प्रेमी या प्रेमिका, जब मिलते हैं या बिछड़ते हैं तो उनके हृदय में जो भाव उत्पन्न होता है उसी को हम क्या कहते हैं? श्रृंगार रस कहते हैं। ठीक है, उस भाव के रति को ही हम श्रृंगार रस कहते हैं। बात आई समझ में? करुण रस क्या होता है? काफी बार पूछा गया है। जब किसी साहित्यिक काव्य, गद्य और आदि को पढ़ने के बाद मन में जो करुणा दया की भाव उत्पन्न हो, जहाँ पे करुण की भाव, भाव उत्पन्न हो, दया की भाव उत्पन्न हो, वहाँ पे करुण रस हो जाएगा। जहाँ पे हास्य की उत्पन्न हो भाव, वहाँ पे हास्य रस हो जाएगा। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। हिम करिंटिनी किसकी रचना है? बताइए, ये किसकी रचना है? तो ये ध्यान रखिएगा, माखनलाल चतुर्वेदी जी की रचना है। आपको बता दें, माखनलाल चतुर्वेदी की जो अन्य रचनाएं पूछता है आपके एग्जाम में, अगर हम बात करें बच्चों तो आपसे हिम तरंगिणी पूछता है, ध्यान रखना। यहाँ पे हिम किरीटिनी जो है ये भी इनकी रचना है, हिम तरंगिणी भी इनकी रचना है, युग चरण भी इनकी रचना है, और समर्पण भी इनकी रचना है, मरण ज्वार इनकी रचना है, माता इनकी रचना है। सबसे अधिक बार पूछा गया है वेणु लोक गूंजे धरा इन्हीं की रचना है, कृष्णा अर्जुन युद्ध इन्हीं की रचना है। ठीक है, बात कर लेते हैं बच्चों अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में ग्रामत, ग्रामगत में कौन सा समास है? बताइए, ग्रामगत में कौन सा समास है? तो ग्रामगत में अगर बात कर लें बच्चों तो इसमें कौन सा समास है? इसमें आपका तत्पुरुष समास है। मैंने तत्पुरुष समास के लिए ट्रिक क्या बताया है कि जब भी आपको जो है जो कारक चिन्ह होते हैं, कारक चिन्ह होते हैं, समास विग्रह करने पर वो आपको दिख जाएं तो वहाँ पे क्या होगा? आपका तत्पुरुष समास होगा। जैसे दिल तोड़, दिल को तोड़ने वाले, स्वर्ग प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त करने वाले, ठीक है, बात आई समझ में। अकाल पीड़ित, अकाल से पीड़ित। और कारक चिन्ह क्या क्या है आप ध्यान रखना। को, ये भी को कारक चिन्ह है, को है, से है, ठीक है, के लिए है, के लिए, ये सब क्या है? ये सब कारक चिन्ह है बच्चों। से, के, के, में, पर, जब भी कारक चिन्ह आपको देखने को मिल जाए समास विग्रह करने पर, वहां आप आंख बंद करके तत्पुरुष समास टिक कर दीजिएगा। बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। कामायनी के रचनाकार कौन है? कामायनी के रचनाकार कौन है बताइए। कामायनी के रचनाकार कौन है? मैथिली शरण गुप्त हैं, राम नरेश त्रिपाठी हैं, रामधारी सिंह दिनकर हैं या जयशंकर हैं। तो कामायनी के जो रचनाकार हैं, ध्यान रखना प्यारे बच्चों, वो कौन हैं? जयशंकर प्रसाद जी हैं, ठीक है। अच्छा, फिर आप कहेंगे जयशंकर प्रसाद जी के कुछ अन्य रचनाएं बताइए जो आपके एग्जाम में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। एक सबसे अधिक पूछा जाता है झरना, ठीक है, झरना। और क्या पूछा जाता है भैया? और पूछा जाता है आंसू, आंसू भी पूछा जाता है ज़्यादातर, ठीक है। और क्या पूछा जाता है? लहर पूछा जाता है। कामायनी मैंने आपको बता ही दिया है। स्कंदगुप्त और चंद्रगुप्त, ध्यान रखना, स्कंदगुप्त जो है पूछा जाता है कई बार आपके एग्जाम में, स्कंदगुप्त ये किसकी रचना है भैया? स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त जो है आपका ये जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। और चंद्रगुप्त भी किसकी रचना है? ये जयशंकर प्रसाद जी की रचना है, ठीक है। किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। अच्छा, आप कहेंगे एक आध दो रचना और बताइए जो पूछा जाता है। अजात शत्रु पूछा गया है, अजात शत्रु, अजात शत्रु काफी बार पूछा गया है, ध्यान रखना बच्चों आपके एग्जाम में। अजात शत्रु किसकी रचना है? तो ये जयशंकर प्रसाद जी की रचना है। विशाखा और एक होंठ भी इन्हीं की रचना है। आई बात समझ में? तो यहाँ से जितने भी जयशंकर प्रसाद से जो प्रश्न बन सकते हैं वो आपको मैंने बता दिया है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। श्याम सोता में क्रिया क्या है? श्याम सोता में क्रिया क्या है? प्रणार्थक है, अकर्मक है, सकर्मक है, द्विकर्मक है, बताइए। श्याम सोता में क्रिया क्या है? तो श्याम सोता में ध्यान रखना बच्चों अकर्मक क्रिया है। अच्छा, ये अकर्मक क्रिया होता क्या है भैया? तो ध्यान रखना, जब जहां पर क्या, किसे, किसको इत्यादि प्रश्न से उत्तर ना मिले तो वहां पे अकर्मक क्रिया हो जाते हैं।
ठीक है, या दूसरे शब्दों में कहें, जब क्रिया का फल कर्ता पर ही पड़े उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। श्याम सोता है, श्याम सोता है, ठीक है, यहाँ पे क्या प्रश्न मिल रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे? ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अकर्मक क्रिया क्रिया हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्योंकि यहाँ पे फल जो करता है इस पर फल उसके प्रभाव, क्रिया का प्रभाव नहीं पड़ रहा है। ठीक, बात आती है अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कह रहा है कि परिचर का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? तो ध्यान रखना बच्चों, पिता, तात, वलिद या वालिद या सेवक। तो परिचर हम किसे कहते हैं? सेवक को कहते हैं। ध्यान रखना, पिता, तात, वालिद ये तीनों जो है जनक के पर्यायवाची हैं। किसके पर्यायवाची हैं? ये तीनों जो है आपके जनक के पर्यायवाची हैं। ये चीज़ ध्यान रखिए, किसके पर्यायवाची हैं? जनक के पर्यायवाची हैं। बात आई सेवक की, तो सेवक के भैया अन्य पर्यायवाची क्या-क्या हो सकते हैं, एक बार आप हमें बता दीजिए। जो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं तो अवश्य हम आपको बताएंगे। नौकर होता है, क्या होता है? नौकर होता है। अगला क्या होता है? परिचर होता है, मैंने आपको बता दिया। चेरा चाकर होता है, किंकर होता है, अनुचर होता है। ठीक है, अनुचर भी कहते हैं, परिचारक भी कहते हैं, किसे? सेवक को कहते हैं। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, घर का बहुवचन रूप क्या होगा? घर का बहुवचन रूप क्या होगा बताइए। घर का बहुवचन रूप क्या होगा? तो घर का बहुवचन क्या होगा? घर ही होगा। अब एक वचन और बहुवचन क्या होते हैं, ये चीज़ आप समझिए कि एक वचन पहले बात कर लें कि जब शब्द के जिस रूप में एक वस्तु या वस्तु का बोध होता है उसी को हम क्या कहते हैं? एक वचन कहते हैं। जैसे गाय, बच्चा, स्त्री, नदी, ठेला, गाड़ी। यहाँ पे देख रहे हैं आप कि शब्द के जिस रूप में एक ही वस्तु या एक ही व्यक्ति का बोध हो रहा है तो वहाँ पे एक वचन होगा। अब जब बहुवचन में क्या होता है कि जिस शब्द के रूप में एक या एक से अधिक वस्तुओं का बोध हो तो वहाँ पे बहुवचन होगा। जैसे स्त्रियां, स्त्रियां केवल एक नहीं है, कई स्त्रियों की बात हो रही है। नदियां, तो यहाँ पे केवल एक गंगा नदी की बात नहीं हो रही है, कई नदियों की बात हो रही है। ठेले, केवल एक दुकानदार की बात नहीं हो रही, कई दुकानदार जो ठेले लगाए हैं उनकी बात हो रही है। ठेला और ठेले ध्यान रखना। गाड़ी और गाड़ियां, गाड़ियां कई गाड़ियों के बारे में बात हो रही है। बात आई समझ में? एक वचन बहुवचन आप समझ गए। बात करते हैं अगले प्रश्न की, निम्न में से कौन विशेषण नहीं है? कुटिल, जटिल, कौटिल या कुरूप? बताइए। कुटिल, जटिल, कौटिल या कुरूप, बताइए। तो ध्यान रखना प्यारे बच्चों, जो कौटिल्य है ये ये क्या है? ये विशेषण नहीं है। लेकिन कुटिल, जटिल और कुरूप ये क्या है? ये विशेषण है। अब आप कहेंगे कि ये विशेषण क्या होता है?
बात आई ना मन में कि विशेषण क्या होता है? संज्ञा या सर्वनाम की जो विशेषता बताए उसी को हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? विशेषण कहते हैं। ठीक है, क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। ध्यान रखना, विशेषण एक विकारी शब्द होता है। बात आई समझ में? जैसे एक बात कर लें, बड़ा, किसी वस्तु की कोई वस्तु बड़ा है तो उसकी विशेषता क्या बता रही? बड़ा है। काला, लंबा, दयालु, सुंदर, वीर, भारी, कायर, टेढ़ा, एक दुना, चौगुना, दो गुना, ये सब क्या है? उसकी विशेषता बता रही कि कितना है। अच्छा, एक चीज़, दूसरी चीज़ आप कहेंगे कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं? तो ध्यान रखना ये चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं बच्चों? चार प्रकार के होते हैं विशेषण। ठीक है, कौन-कौन से होते हैं आपको मैं ऐसे बताते रहूँ। परिणामवाचक विशेषण होते हैं, गुणवाचक विशेषण होते हैं, संख्यावाचक होते हैं और सर्वनामिक विशेषण होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? परिणामवाचक, गुणवाचक, संख्यावाचक और सर्वनामिक विशेषण होते हैं, जहां से आपके प्रश्न देखने को मिलता है एग्जाम में। मैं किसी दिन हर एक टॉपिक का विशेष जो है उस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी प्रश्न बनते हैं, पहले थ्योरी उसके बाद एमसीक्यू, हर एक टॉपिक का लेकर उपस्थित होऊंगा आपके सामने। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की कि अगला प्रश्न क्या रहा प्यारे कि पर्यायवाची की दृष्टि से असंगत युग्म क्या है? कुबेर, मधवा, अमृत सुधा, कपड़ा अंबर, कमल ताम्रस। तो कमल का ताम्रस ये भी सही है, कपड़ा का अंबर ये भी सही है, अमृत का सुधा ये भी सही है, कुबेर का मधवा ये आपका गलत है, ये आपका गलत है। कुबेर के पर्यायवाची क्या क्या होते हैं पता है आपको? कुबेर का पर्यायवाची होता है राजराज होता है, किन्नेर होता है, धनेश होता है, यक्षराज होता है। ठीक है, और क्या होता है? और धनद होता है। और मधुआ की बात कर ले तो ये इंद्र का पर्यायवाची है। किसका पर्यायवाची है? इंद्र का पर्यायवाची है। महेंद्र, सुरेंद्र, सुरेश, पुंद्र, देवराज, मधवा, पकरीपू, पुरुहुत, ये सब किसके पर्यायवाची हैं? ये आपके जो है इंद्र के पर्यायवाची हैं। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। सुमित्रा नंदन पंत को किस कृति के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? पल्लव, युगवाणी, चिदम्बरा या वीणा? बताइए किसके लिए मिला था, बताइए। तो ध्यान रखना प्यारे, ये जो मिला था इनको चिदम्बरा के मिले लिए मिला था। कब मिला था? चिदम्बरा के लिए मिला था। किसके लिए? चिदम्बरा के लिए सुमित्रानंदन पंत को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। बात आई समझ में? और एक चीज़ ध्यान रखना कि इनकी जो अन्य जो कविताएं हैं, जो आपसे एग्जाम में पूछता है, तो कविताओं की बात कर लें अगर हम सुमित्रानंदन पंत जी की, तो ध्यान रखना क्या क्या है भैया। ये आपकी वीणा है, ग्रंथि है, पल्लव है, ठीक है, गुंजन है।
गुंजन है, युगांत है, युगवाणी है, ये सब प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, ध्यान रखें। स्वर्ण किरण है, गाम्या है, स्वर्ण धूल है, उत्तरा है, युगपत है, चिदम्बरा है। बात आई समझ में? और कला, काला और बूढ़ा चांद सबसे महत्वपूर्ण रचना, काफी बार आपके एग्जाम में पूछा गया, काला और बूढ़ा चांद किसकी रचना है? तो प्यारे ध्यान रखना, ये सुमित्रानंदन पंत की रचना है। अच्छा, इनकी एक उपन्यास है, कौन सी उपन्यास कौन सी है? हार। हार किसकी उपन्यास है अगर आपसे पूछ ले तो सुमित्रानंदन पंत जी की है। बात आई समझ में? अच्छा, इनको जो मैंने बताया ज्ञानपीठ पुरस्कार ये कब मिला था, तो ध्यान रखना इन्हें उन्नीस सौ इकसठ में जो है ये ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। नाक पर सुपारी तोड़ना का अर्थ निम्नलिखित में से विकल्पों में से चुनिए। नाक पर सुपारी तोड़ना का अर्थ क्या होगा? यानी बहुत परेशान करना। नाक पर सुपारी तोड़ना यानी बहुत परेशान करना, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। क्या होगा? बहुत परेशान करना, नाक पर सुपारी तोड़ना। बात आई समझ में? बात आई समझ में? नाक काटना यानी इज्जत उतार देना, क्या होगा? नाक काटना, नाक काटना, नाक काटना यानी इज्जत उतार देना। बात आई समझ में? घृणा प्रकट करना, बताइए क्या होगा? घृणा पकड़ प्रकट करना क्या होगा? कमेंट बॉक्स में बताएं हमें। एक चीज़ और ध्यान रखना, नकेल हाथ में होना, ये भी प्रश्न काफ़ी बार पूछा गया है, यानी मुहावरा इसका क्या होगा? अर्थ वश में होना। बात आई समझ में? नाक रगड़ना, बात आई है नाक रगड़ना, ये भी प्रश्न पूछा गया है। नाक रगड़ना यानी बहुत विनती करना। नाक में धूल उड़ना, नाक से जो जो मुहावरे बन सकते हैं आपको बता दें, नाक में धूल उड़ना यानी व्यर्थ बदनाम होना, ठीक है। नहले पे दहला मारना यानी करारा जवाब देना। बात आई समझ में? बात करते हैं अगले प्रश्न की। बलराम का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? बलराम का पर्यायवाची शब्द क्या हो गया प्यारे बताइए। बलराम का दनुज होगा, हलाहल होगा, माधव होगा, हलधर होगा। तो बलराम हम किसे कहते हैं? हलधर। जो हल को धारण किए हों उसी को हम क्या कहते हैं? हलधर। और हलधर किसका पर्यायवाची है? बलराम का, ठीक है। बलभद्र भी कहते हैं, ध्यान रखना, क्या कहते हैं? बलभद्र, बलभद्र कहते हैं। और क्या कहते हैं? बलदेव, कन्हैया कृष्ण के भैया बलदेव भैया, बलदेव कहते हैं। और क्या कहते हैं बताइए? हलधर कहते हैं। मैंने आपको ये बता ही दिया है। बात करते हैं अगले प्रश्न की, बताइए।
निम्नलिखित में से प्राची के विलोमार्थी शब्द का चयन कीजिए। तो प्राची का क्या होता है? कृत्रिम, अंतिम, दक्षिण, पश्चिम। तो ध्यान रखना प्राची का क्या हो जाता है बच्चों? ये हो जाता है आपका पश्चिम हो जाता है। ऑप्शन नंबर हम जाएंगे चार के साथ। दक्षिण का विलोम शब्द अगर आपसे पूछ ले, वाम होता है। क्या होता है? वाम होता है। और क्या होता है? उत्तर होता है। आई बात समझ में? अंतिम का विलोम शब्द क्या होता है? अग्रिम होता है। अग्रिम यानी पहला। कृत्रिम का क्या होता है भैया? प्राकृतिक होता है या नैसर्गिक कह सकते हैं, प्राकृतिक कह सकते हैं। ये कृत्रिम का विलोम शब्द है। बात आई समझ में? बढ़ते हैं बच्चों अगले प्रश्न की तरफ। हलवाई कैसा शब्द है? हलवाई कैसा शब्द है? तत्सम, तद्भव, देशज या विदेशज? बताइए। प्रश्न पूछा गया है ये आपके एग्जाम में बच्चों। एक चीज़ आप हमें जरूर बताइएगा, यहाँ पे नंबरिंग गड़बड़ हुआ है, यहाँ पे आप कर लीजिएगा, ठीक है। एक चीज़ बताइए कि इन तीस प्रश्नों में आपके कितने प्रश्न और बने और साथ ही साथ आपने इन तीस प्रश्नों में कितने प्रश्नों के जवाब आप हमको देने वाले हैं, कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताएं, ठीक है। हलवाई शब्द की बात करें तो ये विदेशी शब्द होते हैं। विदेशी शब्द क्या होते हैं भैया? तो ऐसे शब्द जो विदेशी भाषाओं से मिलकर बने हों या विदेशी शब्दों से लिए गए हों, जो बहुत बहुतायत हिंदी भाषाओं में बोले जाते हैं, उन्हीं को हम विदेशी शब्द कहते हैं। जैसे हलवाई मैंने आपको बताया ही, इरादा, डॉक्टर, हॉस्पिटल, चश्मा, दीदार, इलाज, इरादा, ये सब क्या हैं? ये सब विदेशी शब्द हैं। बात आई समझ में? आई समझ में? संस्कृत शब्द जो होते हैं वो तत्सम होते हैं और जो संस्कृत से बने हुए हिंदी शब्द होते हैं वो तद्भव होते हैं और जो अपनी हाव भाव में बोले जाने जो शब्द होते हैं, देशज शब्द वे शब्द होते हैं जो अपनी भाषाओं में मिलजुल कर बोले, जैसे चौखट, लोटा, जो आम भाषाओं में बोले जाने वाली आपकी जो मातृभाषाएं होती हैं, ठीक है, जैसे कह सकते हैं जो घर पे लैंग्वेज बोलते हैं ज़्यादातर, हर जगह की अलग-अलग लैंग्वेज लैंग्वेज होती है, भाषा होती है, तो अपनी मातृभाषाओं में जो बोले जाने वाले शब्द होते हैं उसी को हम देशज शब्द कहते हैं। जैसे लोटा हो गया, चौखट हो गया, ठीक है, ये सब क्या है? ये सब आपके देशज शब्द हो जाते हैं। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। प्रश्न संख्या है पच्चीस। प्रच्छन्न का विलोम शब्द क्या होगा? प्रच्छन्न प्रकट होगा, प्रत्यक्ष होगा, अप्रच्छन्न होगा या प्रत्यक्ष होगा? तो प्रच्छन्न का विलोम शब्द ध्यान रखिएगा क्या होगा प्यारे बच्चों, बताइए। प्रच्छन्न का क्या हो जाएगा? अप्रच्छन्न होगा क्या? अप्रत्यक्ष हो जाएगा। ठीक, बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन है?
सरस्वती पत्रिका के संपादक कौन है? काफ़ी बार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है, इसे आप नोट डाउन भी कर लीजिएगा, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये आपके एग्जाम के लिए। तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महावीर प्रसाद द्विवेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र या बाल मुकुंद। तो सरस्वती पत्रिका जो है ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की है, ऑप्शन नंबर दो सही है, ठीक है। काव्य मंजूषा, काव्य मंजूषा, काव्य मंजूषा हो गया, कविता कलाप हो गया, देवी स्तुति हो गया, ऋतु तरंगिणी हो गया, कुमार संभव हो गया, ये सब किसकी रचना है भैया? ये सब आपकी जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी की रचना है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की, निम्नलिखित में से देवता का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? बताइए। देवता का पर्यायवाची शब्द ध्यान रखिएगा विबुध होता है। क्या होता है? विबुध होता है। किंकर की बात कर लें तो अनुचर, दास, अर्दली, चाकर, परिचर मैंने अभी आपको बताया था किंकर का पर्यायवाची, ठीक है। और विपुल का पर्यायवाची क्या होता है? ध्यान रखना कि विपुल का होता है अधिक, बड़ा, पर्याप्त होता है, विशाल होता है, अगाध होता है। लोकेश की बात करें तो लोकेश का क्या क्या होता है बच्चों? राजा हो जाता है, शासक हो जाता है। ये किसका है? ये विपुल का पर्यायवाची है। बात आई समझ में? बात कर लेते हैं बच्चों अगले प्रश्न की, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में करण कारक है बताइए। सकर्मक, प्रमाणार्थक, अकर्मक या उपयुक्त में कोई नहीं। तो करण कारक की बात कर रहा है, बताइए। निम्नलिखित में किस कार आ, किस वाक्य में करण कारक है? तो ध्यान रखना ये है आपके जो है ऑप्शन नंबर दो अर्थक में। अच्छा, प्रमाणार्थक क्या होते हैं ये आपको हम बता दें। तो प्रमाणार्थक क्रिया ऐसे क्रिया होते हैं जब कर्ता किसी जो कर्ता जो है किसी कर्म को दूसरे से करवाए या करने की प्रेरणा दे, उसी को हम क्या कहते हैं? प्रमाणार्थक कहते हैं। जैसे उदाहरण की बात करें तो जो पढ़ना, पढ़ होता है, पढ़ने का क्या हो जाता है? पढ़ना या पढ़वाना। चल का क्या हो जाता है? चलना या चलाना। लिख का क्या होता है? लिखना या लिखवाना। सुन का क्या हो जाता है? सुनना या सुनवाना। तो क्या हो रहा है? या खुद करे या किसी दूसरे से करवाए, ठीक है। बात आई समझ में? बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर रहा कि यथार्थ का विलोम आदर्श है तो नैसर्गिक नैसर्गिक का विलोम क्या होगा? मैंने अभी बताया था, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा प्यारे? ये कृत्रिम हो जाएगा। बात आई समझ में? बात करते हैं आज के आखिरी प्रश्न की, मुखिया शब्द में कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है? मुखिया शब्द में कौन सा प्रत्यय जुड़ा हुआ है बताइए। मुखिया शब्द में या, ईय, अनी या इया। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया शुरुआत में ही कि जो प्रत्यय होता है जो किसी शब्द के अंतिम में लगकर उसकी विशेषता बताए या उसका अर्थ बदल दे, उसी को हम क्या कहते हैं? प्रत्यय कहते हैं। जैसे एया शब्द में है, मुखिया में क्या है? एया शब्द है। ठीक है, बात आई समझ में? अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखना, जब आपको किसी शब्द में अक लग दिख जाए, अक दिख जाए, अकड़ दिख जाए, आकू दिख जाए, आड़ी दिख जाए, बात को सुनिएगा, अय्यल दिख जाए, ता, ना, आ, ई, अ, आई, ई, इक, ये सब शब्द जब आपको देखने को मिल जाए किसी शब्द के लास्ट में तो समझ लेना यहाँ पे ये प्रत्यय शब्द लगे हुए हैं। बात आई समझ में? दोस्तों क्लास आपको कैसे लगी आप हमें ज़रूर बताएं, और इन तीन प्रश्न तीस प्रश्नों में आपने कितने प्रश्नों का जवाब दिया है, सही सही आंसर दिया है, आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। ठीक है, मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो सेशन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।